Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Lorcainide Hydrochloride, जो कि एक एंटी एरिथमिक एजेंट है और साथ ही साथ लोकल एनेस्थेटिक प्रॉपर्टी भी शो करती है। और हमारे subject pharmaceutical chemistry diploma in pharmacy first year new syllabus में हमें देखने को मिलती है। इस Video में हम लोग Lorcainide Hydrochloride की chemistry, structure, nomenclature, properties, uses, formulations, brand names इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Lorcainide Hydrochloride की chemistry, structure और इसके nomenclature की। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, Lorcainide Hydrochloride जो है वो एक हाइड्रोक्लोरिक सॉल्ट होता है लॉर्केनाइड का। जानना हमें यह है कि लॉर्केनाइड क्या होता है। लॉर्केनाइड जो है वो एक सिंथेटिक फिनाइल एसिटामाइड डेरिवेटिव होता है जिसमें लोकल एनेस्थेटिक और एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टीज हमें देखने को मिलती हैं। एसिटामाइड हमने हमने पहले भी डिस्कस किया है, that is C H three C double bond O N H two. जैसे कि इसको आप ऐसे लिख सकते हैं C H three C double bond O N H two, ये हम लोग एसिटामाइड के अंतर्गत रखते हैं इसको। और अगर इस कार्बन के इस एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किया जाए, तीन हाइड्रोजन है या एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके फिनाइल रिंग या बेंजीन रिंग लगा दी जाए तो उसे हम फिनाइल एसिटामाइड के रूप में जानते हैं। और इसी के डेरिवेटिव्स हैं, यानी कि इस नाइट्रोजन पे जो दो हाइड्रोजन है इनको हमको रिप्लेस करना है। लोकल एनेस्थेटिक प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि वो एजेंट्स जो कि लोकली दिए जाएं और जिस पर्टिकुलर एरिया पे दिए गए वहाँ पर सभी तरीके के सेंसेशन को, यानी कि सीएनएस से वो उसको दूर कर दें, सभी सेंसेशंस दूर हो जाएं, यानी वो इलाका जो है वो सुन्न पड़ जाएगा। उस जगह पर आप किसी तरीके का कोई भी जो सेंसेशन है वो महसूस नहीं करेंगे। साथ ही साथ ये एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टीज़ होती है। आपके syllabus में ये एंटी एरिथमिक एजेंट के रूप में दिया हुआ है। हमने पहले भी डिस्कस किया, जो हमारा हार्ट है वो एक रिदम में काम करता है और जो पल्स रेट है वो लगातार मेंटेन रहती है। लेकिन जो पल्स रेट है वो साठ के नीचे या सौ के ऊपर चली जाए, यानी आपका जो हार्ट का पंपिंग करने का जो आ, मतलब नॉर्मल प्रोसेस है वो गड़बड़ हो गया है, ऐसी कंडीशन को हम एरिथमिया बोलते हैं। और जो एजेंट्स इस अरेथमिया की कंडीशन को ठीक करते हैं उन्हीं को हम लोग एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टीज़ के अंतर्गत वाले एजेंट या फिर एंटी एरिथमिक एजेंट के रूप में जानते हैं। तो लॉर्केनाइड भी हमारी एक एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टी शो करती है। नेक्स्ट, लॉर्केनाइड को अगर देखा जाए तो ये एक एमाइड है, C U N H two group जहाँ पाया जा रहा है, और ये सिंपली जो है formal condensation of N one propane two yl four para chloro anilino piperidine, ये एक हमारा सबस्ट्रेट है जिसके साथ जो है फिनाइल एसिटाइल क्लोराइड की रिएक्शन कराने पर ये प्राप्त होता है। कैसे ये रिएक्शन हो रही है वो अभी हम लोग आगे देखेंगे। साथ ही साथ हम ये कह सकते हैं, अगर chemistry की बात करें तो लॉर्केनाइड जो है वो एस्टामाइड डेरिवेटिव है, जैसा अभी हमने दिखाया, सिर्फ इसका डेरिवेटिव है, और इसमें जो है फिनाइल लगा दिया तो फिनाइल एस्टामाइड डेरिवेटिव बोल सकते हैं। हम सिंपली इसको अभी एस्टामाइड डेरिवेटिव बोल रहे हैं, बिल्कुल लीडोकेन जैसा, लीडोकेन भी ऐसा ही था।
और यहाँ पर जो एमाइड का नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के दोनों हाइड्रोजन को हमको रिप्लेस करना है। एक को हटाएंगे एक हाइड्रोजन को और one isopropyl piperidine four yl group लगाएंगे, यानी पिपरिडीन रिंग, यानी कि एक सिक्स मेंबर रिंग सिस्टम दिखेगा जहां पे पहले नंबर के कार्बन को हटा करके नाइट्रोजन लगा देंगे और उस नाइट्रोजन के ऊपर आइसोप्रोपाइल ग्रुप यानी तीन कार्बन की एक चेन लगा देंगे और उसके चौथे पोजीशन से, रिंग के चौथे पोजीशन से उसको नाइट्रोजन पर यहाँ पर जोड़ देंगे। दूसरा जो हम सब्स्टिट्यूशन करेंगे वो करेंगे फोर क्लोरोफिनाइल ग्रुप का, यानी एक बेंजीन रिंग और उसके फोर्थ पोजीशन पर एक क्लोरीन, सॉरी क्लोराइड ग्रुप जो है वो लगा रहेगा। साथ ही साथ जो कार्बन नंबर टू है, ये कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू, इस कार्बन नंबर टू पे एक हाइड्रोजन को हटा करके जैसा मैंने पहले कहा यहाँ पर एक फिनाइल ग्रुप जो है वो लगा देंगे, बेंजीन रिंग लगा देंगे और जो structure प्राप्त होगा वही क्या कहलाएगा, लॉर्केनाइड का कहलाएगा। आइए अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैंने कहा कि इसको हम प्राप्त कैसे करेंगे, तो हम कहें कि, अ, अ, N one propyl two yl four para chloro anilinopyridine की रिएक्शन कराएंगे। देखिए क्या है, ये एक सिक्स मेंबर रिंग सिस्टम है, ठीक है, और इसमें पहले नंबर के कार्बन के ऊपर कार्बन को हटाया गया और वहाँ पे नाइट्रोजन लगा दिया। This is one two three four five and six, ठीक है। अब इस पे पहले नंबर पे हमको आइसोप्रोपाइल ग्रुप देखने को मिल रहा है, तीन कार्बन की चेन है जिसके दूसरे कार्बन से इस नाइट्रोजन को जोड़ा गया है। साथ ही साथ जो ये फोर्थ पोजीशन है, ये फोर आइल का मतलब क्या है, जो हम लोग बोल रहे थे ऊपर सॉरी लिखे थे, ये फोर आइल, इसका क्या मतलब है, ये फोर्थ पोजीशन पर ये नाइट्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है और ये पूरा का पूरा जो आप देख रहे हैं ये हम इसको एनिलिनो बोल सकते हैं क्योंकि ये एनिलीन रिंग हो सकती है, एन एच टू हो सकता था, एक एच को रिप्लेस करके ये पूरा ग्रुप यहाँ पर लगाया गया है और इसके साथ एक बेंजीन रिंग लगी हुई है और बेंजीन रिंग के फोर्थ पोजीशन पर this is para position, para position बोल सकते हैं या फोर्थ पोजीशन बोल सकते हैं, जहां पर आपको ये क्लोरो ग्रुप जो है वो देखने को मिला। इसकी रिएक्शन हमें फिनाइल एसिटाइल क्लोराइड के साथ करनी है, this is phenyl acetyl chloride, और इसको जब आप रिएक्शन करोगे तो क्या होगा, यहाँ से हाइड्रोजन, यहाँ से सी एल, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, एच सी एल जो है वो बाहर निकल जाएगा और ये पूरा का पूरा ग्रुप इस पे जुड़ जाएगा। जुड़ने के बाद जो structure बनेगा वही हमारा लॉर्केनाइड हाइड्रोक्लोराइड का structure है। इसमें क्या क्या खास चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं, ये C H two C O N H two ये होता, अगर ये C H three C O N H two अगर होता तो इसी को हम क्या बोलते हैं, एसिटामाइड बोलते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में आपको दिखाया। लेकिन करना क्या है कि ये जो हाइड्रोजन है यहाँ पे से एक हाइड्रोजन को हटा करके बेंजीन रिंग लगा दी गई, तो इसे हम क्या बोल सकते हैं, फिनाइल एसिटामाइड, और दूसरे नंबर पे क्योंकि लगा हुआ है इसीलिए टू एसिटाइल फिनाइल एसिटामाइड इसको हम लोग बोल सकते हैं। इस नाइट्रोजन पर दो हाइड्रोजन होने चाहिए थे, ये हमने पहले ही रिप्लेस कर रखे हैं, एक हाइड्रोजन को हटा करके यहाँ पर आइसोप्रोपाइल पायरिडिनाइल रिंग लगाई गई जैसा अभी मैंने स्टार्टिंग में दिखाया, और दूसरे हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पे क्या लगा हुआ है, मान रहे हैं फोर क्लोरो फिनाइल ग्रुप जो है वो लगी हुई है, और ये structure ही आपका क्या कहलाएगा, लॉर्केनाइड। अब इसमें अगर एच सी एल डाल दिया जाए इसका हाइड्रोक्लोरिक सॉल्ट बनाने के लिए, तो एच सी एल डालेंगे तो जो एच प्लस है वो इस नाइट्रोजन के जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके साथ जुड़ जाएगा, नाइट्रोजन के ऊपर आएगा प्लस चार्ज, और जो सी एल माइनस है वो इस मॉलिक्यूल के साथ जुड़ा रहेगा, इसी को बोलेंगे लॉर्केनाइड हाइड्रोक्लोराइड।
आईयूपीएसी nomenclature की बात करें तो सेम structure जो आप देख रहे हैं इसी structure से आप इसका नाम लिख सकते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन के ऊपर ये जुड़ा हुआ है तो नाइट्रोजन के लिए एन लिखा, N four chlorophenyl, N four chlorophenyl हो गया ये। नाइट्रोजन पे ही ये पूरा ग्रुप लगा हुआ है तो एन वन आइसोप्रोपाइल, पहले पे क्योंकि आइसोप्रोपाइल लगा हुआ है, one isopropyl pyridine four, fourth position से जुड़ा हुआ है इसीलिए फोर आइल यहाँ पर आपने लिख दिया। दूसरे नंबर पे फिनाइल है इसीलिए टू फिनाइल, और ये एस्टामाइड है तो इसे, ये पूरा का पूरा एस्टामाइड है तो एस्टामाइड बोल रहे हैं। N four chlorophenyl N one isopropyl pyridine four yl two phenyl acetamide, इसका आईयूपीएसी नॉर्म हो गया। अब बात करते हैं इसकी फिजिकल properties की। अगर फिजिकल स्टेट की बात करें तो ये सॉलिड स्टेट में हमें ड्राई पाउडर के रूप में देखने को मिलता है। कलर की बात करें तो Lorcainide Hydrochloride जो है वाइटिश कलर का होता है, वाइट कलर का होता है। टेस्ट की बात करें तो स्लाइटली बिटर टेस्ट है, यानी कि कड़वा टेस्ट आपको देखने को मिलता है। मेल्टिंग पॉइंट अराउंड 263 डिग्री सेल्सियस के रूप में लॉर्केमाइड का देखने को मिलता है। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो ये ड्रग जो है वो अल्कोहल में, वाटर में और डीएमएसओ में, इन तीनों में ही जो है आसानी से सॉल्युबल हो जाती है। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें तो जो हमारा Lorcainide Hydrochloride है वो room temperature, control room temperature पर आसानी से स्टेबल रहता है, क्योंकि ये एयर के द्वारा या ऑक्सीजन के द्वारा ऑक्सीडाइज नहीं होता है। फिर भी इसे हम लोग वेल क्लोज कंटेनर्स के अंतर्गत रखते हैं और एयर टाइट कंटेनर्स में डाल करके रखते हैं, तो ज़्यादा समय तक वो रूम टेम्परेचर पर स्टेबल हमें देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर इसके सॉल्यूशंस को बना करके रखना है तो आप उसके सॉल्यूशंस को माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पर ही रख सकते हैं, यानी इतने कम टेम्परेचर पे आपको रखना होगा और वो तीन महीने तक स्टेबल रहता है। uses की बात करें तो Lorcainide Hydrochloride मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि एक लोकल एनेस्थेटिक एजेंट है और एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टी जो है वो शो करता है। लोकल एनेस्थेटिक होने की वजह से छोटे मोटे अगर दांत के या किसी जगह पे हाथ टूट गया या कोई चोट लगी है उसका ऑपरेशन करना है तो आप इसका प्रयोग जनरली एनेस्थेटिक डॉक्टर्स के द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ जो मेन इसका यूज़ है वो है एंटी एरिथमिक प्रॉपर्टी और ये क्लास वन सी एजेंट होता है। क्लास वन सी हम लोग कई बार बोले आपको एंटी एरिथमिक एजेंट का हमने क्लासिफिकेशन बताया था, तो उसमें हमने कई तरीके के क्लासिफिकेशन बताया, वन बताया, टू बताया, थ्री बताया और वन में भी one A, one B, one C बताया। तो जो वन होता है, क्लास वन होता है, वो न, अ, सोडियम चैनल ब्लॉकर के रूप में एग्जैक्टली यूज़ होता है। लेकिन क्लास वन सी जो होते हैं वो भी अ, सोडियम चैनल को तो ब्लॉक करते हैं लेकिन थोड़ा स्लो ब्लॉक करते हैं। साथ ही साथ ये जीरो, जो फेज जीरो होता है उसका पोलराइजेशन को भी स्लो करते हैं, कंडक्शंस को भी स्लो करते हैं और साथ ही साथ इनका कोई इफेक्ट एक्शन पोटेंशियल पर जनरली देखने को नहीं मिलता। सिंपली ये सोडियम चैनल ब्लॉकर एजेंट्स होते हैं as a anti arrhythmic property show करने के लिए। एंटी अरिथमिक एजेंट के रूप में ये रिस्टोर करते हैं नॉर्मल जो हार्ट रिदम है उसको, यानी जो आपका नॉर्मल पल्स रेट है उसको लगातार बनाए रखेंगे। आपके हार्ट, हार्ट के जो ब्लड को पंप करने की प्रक्रिया है वो सिंपल रहेगी, नॉर्मल रहेगी। और सिंपली जो है जो पेशेंट्स हैं जहाँ पर प्री मेच्योर वेंट्रिकुलर यानी कि जो हार्ट का नीचे का पार्ट है जिसकी वजह से आपका कॉन्ट्रैक्शंस जो हो रहे हैं प्री मेच्योर हो जा रहा है, जल्दी हो रहा है, जिसकी वजह से कार्डियक रिदम जो है वो बिगड़ रही है उसको ठीक करने के लिए, और वेंट्रिकुलर जो टैकीकार्डियाज होती हैं यानी कि ज़्यादा तेज़ी से जो पंप हो रहा है उसको भी ठीक करने के काम में आता है, खास करके इन पेशेंट्स में। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये वोल्फ पार्किंसन वाइट सिंड्रोम को भी ठीक करने के काम में आता है। ये कई सारे पेशेंट्स में जिनमें हमको टैकीकार्डिया देखने को मिल रहा होता है उनमें एक्स्ट्रा इलेक्ट्रिकल पाथवे जो है वो हार्ट में देखने को मिलती है और उनका जो पल्स रेट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। ऐसे पेशेंट्स के ट्रीटमेंट को भी इस ड्रग के द्वारा किया जा सकता है। फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस की बात करें तो Lorcainide Hydrochloride की टैबलेट और इसके इंजेक्शंस या सोल्यूशंस जो हैं वो आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। कुछ ही ब्रांड्स नेम हैं जैसे कि रेमी वॉक्स और लैरी वॉक्स, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट और फेमस ब्रांड नेम्स हैं इस Lorcainide Hydrochloride के। नेक्स्ट डोजेस की बात करें तो जो ओरल डोज है वो 100 M G twice a day हम दे सकते हैं, यानी दो बार दिन में एडल्ट्स को 100 एम जी की टैबलेट्स जो है वो दी जा सकती है ओरली, या फिर मैक्सिमम जो डोज हो सकती है किसी पेशेंट में वो 400 एम जी पर डे से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इंजेक्शंस की बात करें तो 2 M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से कैलकुलेट करके इंजेक्शंस जो हैं वो पेशेंट्स को दिए जाते हैं फॉर the cardiac arrhythmia को ठीक करने के लिए। तो ये था आज का हमारा टॉपिक Lorcainide Hydrochloride. और diploma in pharmacy new syllabus के हिसाब से जितनी जानकारी आपको देनी चाहिए वो मैंने सभी इस वीडियो में देने की कोशिश की। फिर भी अगर आपके कोई प्रश्न हो, कोई कमेंट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसको हम आंसर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो इसका PDF है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने बी Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.